Hello and good morning students, welcome to Exam Insight. My name is Navya. तो आज हम देखेंगे ट्वेल्थ ऑफ December के सारे important current affairs. ये current affairs exam के लिए बिल्कुल एप्ट है, तो वीडियो को एंड तक थरली जरूर देखना। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपनी जीत की तैयारी को और पक्का करना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी जाके ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहां पे हम आपको रोज नए नए क्विजेस देते हैं सॉल्व करने के लिए जो एग्जाम्स के लिए बिल्कुल एप्ट होते हैं। साथ ही साथ में कोई भी रिक्रूटमेंट अलर्ट हो सबसे पहले आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाता है। तो बैठे बैठे कर क्या रहे हो, फटाफट से जाओ हमारे टेलीग्राम चैनल को अब भी जाके ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। चलो अब अपने टॉपिक पे वापस आते हैं, that is twelfth of December के सारे इंपॉर्टेंट current affairs. बट ये डिस्कस करने से पहले जो हमने पहले current affairs पढ़े थे यानी कि इलेवन December के current affairs का हम यहाँ पे रिविजन करने वाले हैं। क्लियर? चलो <coughs> रिवीजन स्टार्ट करते हैं। Gold Coast is a coastal city in Australia. Australia की जो गोल्ड कोस्ट है वो एक कोस्टल सिटी है और इसने कॉमनवेल्थ गेम्स जो है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 से इसने अपने हाथ पीछे कर लिए है, यानी कि अब ये सिटी इसको होस्ट नहीं करने वाली है। क्लियर? चलो, वर्ल्ड सॉइल डे हर साल पांच December को मनाया जाता है। रिसेंटली छत्रपति शिवाजी महाराज का जो स्टैच्यू है वो प्रधानमंत्री जी के द्वारा अनवील किया गया, कि यानी कि इसका अनावरण किया गया है। Recently Kanchan Devi has been appointed, इनको अपॉइंट किया गया है पहली women director general of the Indian Council of Forestry Research Education. ठीक है, रिसेंटली इंडिया के राम कुमार रामनाथ ने जीता है men single title of Kalaburagi open tennis tournament. ये कहाँ पे हुआ था? ये कालाबुर्गी में ही हुआ था। ठीक है, इंटरनेशनल वॉलंटियर डे हर साल पांच December को मनाया जाता है। डॉक्टर अंबेडकर महापरिनिर्वाण दिवस हर साल छह December को मनाया जाता है। वहीं पे वाराणसी बन गया है पहली कंट्री, मतलब कंट्री की ऐसी पहली सिटी जो होगी begging free city till 2027, मार्च 2027 तक। यहाँ पे पूरा पूरा फोकस रहेगा कि वाराणसी को बेगिंग फ्री सिटी यानी कि भिक्षा मुक्ति सिटी एक तरीके से वो बनाया जा सके। ठीक है, रिसेंटली प्रेसिडेंट ने प्रेजेंट किए national awards for the year 2023 किनको? उन लोगों को जो डिसएबिलिटीज के साथ में एम्पावरमेंट कर रहे हैं, यानी कि सशक्तिकरण कर रहे हैं। क्लियर? ये हमारा रिवीजन हो गया, इसमें आई होप सब कुछ आपको बिल्कुल क्लियर होगा। चलो अब आज के current affairs देख लेते हैं। किसको recently board of director International Development Finance Corporation के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में अपॉइंट किया गया है? अनीशा, देवेन पारेख, श्वेता सरस्वत या फिर Mukul Roy. Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? फटाफट से आप भी मेरे को कमेंट सेक्शन में आंसर्स बताते चलो। ठीक है।
ऑप्शन नंबर बी यानी कि Deven Parekh is the correct answer. चलो आगे देख लेते हैं। देवेन पारेख एक अमेरिकन इंडियन पर्सन है। इनको recently international development finance corporation के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की उसमें अपॉइंट किया गया है। Deven Parekh US president Joe Biden के द्वारा अपॉइंट किए गए हैं इस पोजीशन के लिए। Deven Parekh currently managing director है इनसाइट पार्टनर्स के। इनसाइट पार्टनर एक New York based growth equity investment fund है जो कि स्टैब्लिश हुआ था 2019 में। क्लियर? चलो आगे देख लेते हैं। नए चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के कौन बनेंगे? देवंत रेड्डी, देवाथी रमन, रोहन अय्यर या फिर Janardhan Reddy. Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? So the right answer is option number A, that is Revanth Reddy. Clear? चलो रिजल्ट आ गए हैं तेलंगाना असेंबली इलेक्शन के। कब डिक्लेयर हुए हैं ये? December 3 2023 को। और यहाँ पे कांग्रेस के पास 64 सीट्स यानी कि मेजॉरिटी वोट्स आए हैं और कांग्रेस के रेवंत रेड्डी तेलंगाना के सीएम इसी के साथ में बन जाते हैं। रेवंत रेड्डी का जन्म हुआ था 1969 में, कहाँ पे? महाबूब, महबूब नगर में, ठीक है, जो कि कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। Total number of assembly seats Telangana में कितनी है? 119, जिनमें से 64 सीट्स मिली है किसको? कांग्रेस को। क्लियर? चलो किसको sports business leader of the year के अवार्ड से सम्मानित किया गया? रॉजर बिन्नी, सौरव गांगुली, अनिल कुंबले या Jay Shah. Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? So the right answer is option number D, that is Jay Shah. Clear? चलो आगे देख लेते हैं। शाह करंटली बीसीसीआई के सेक्रेटरी हैं। जय शाह ने, जय शाह को रिसेंटली सम्मानित किया गया है sports business leader of the year के अवार्ड से। और सीआईआई चाणक्य चौधरी जो कि चेयरमैन है नेशनल कमेटी ऑन स्पोर्ट्स के, उन्होंने ये अवार्ड्स, ये सम्मान जो है ये जय शाह को प्रेजेंट किया है। ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं। कौन सी यूनिवर्सिटी ने QS world university sustainability ranking में टॉप किया है? University of Manchester, university of California, university of Toronto या फिर university of Delhi. Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? So the right answer is option number C, that is University of Toronto. Clear? चलो आगे देख लेते हैं। रिसेंटली क्यूएस यानी कि क्वैक्वेरली सिमंड्स ने रिलीज की है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी सस्टेनेबिलिटी रैंकिंग, जिसमें 1397 इंस्टीट्यूशंस हैं 95 कंट्रीज से। इस रैंकिंग में इतने इंस्टीट्यूशंस हैं। कनाडा की यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो ने यहाँ पे टॉप पोजीशन लाया है इसमें। वहीं पे यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया जो कि यूनाइटेड स्टेट, स्टेट से है, ये सेकंड प्लेस पर आया है। ब्रिटेन की मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी आई है थर्ड प्लेस पर।
क्लियर? चलो <coughs> आगे देख लेते हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने डिक्लेयर किया है word of the year for the year 2023। आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है, यानी कि कौन सा बना है word of the year for 2023। Rizz, fizz, date या mint. Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? So the right answer is option number A, that is rizz. हर साल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी चूज करती है वर्ड ऑफ द ईयर और इस बार रिज को वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया है। रिज का मतलब क्या है? रिज का मतलब है अट्रैक्टिवनेस, यानी कि आकर्षण, ठीक है, या फिर एबिलिटी, किसी को आकर्षित, अपनी तरफ आकर्षित करने की क्षमता रखने वाले को यहाँ पे रिज बोला जाता है। ये वर्ड पहली बार हॉलीवुड एक्टर टॉम हॉलैंड ने अपने इंटरव्यू में यूज किया था। उसके बाद से ये वर्ड बहुत ज्यादा ट्रेंड में आ गया। साथ ही साथ में इसके साथ में जो और भी वर्ड्स थे जो इस रेस में थे और वो आउट हो गए, वो थे प्रॉम्प्ट, सिचुएशनशिप और स्विफ्टी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जीता कौन? यहाँ पे जीता रिज। क्लियर? चलो आगे देख लेते हैं। कौन सी स्टेट के 18 प्रोडक्ट्स को मिला है जीआई टैग एक ही दिन में? असम, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या Uttarakhand? Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? So the right answer is option number D, that is Uttarakhand. Clear? 18 नए जीआई टैग मिले हैं उत्तराखंड के। उत्तराखंड की चौलाई को, झंगोरा को, Mandua, red rice, Almora, Lakhori chilli, Berinag tea, बुरन शरबत, रामनगर नैनी, नैनीताल लीची, रामगढ़ पीच, माल्टा, माल्टा एक बहुत फेमस है ना यहाँ पे, पहाड़ी तोर, गहट, काला भट्ट, बिचू बूटी फैब्रिक, नैनीताल कैंडल, कुमाऊनी कलर्ड पिचोड़ा, चमोली रमन मास्क और लिखाई वुड कार्विंग को यहाँ पे जीआई टैग मिला है। ठीक है, आपको बता दूं अभी तक जो पहला जीआई टैग है वो दार्जिलिंग की टी को मिला है, कब? 2014 में। और जो भी एक प्रोडक्ट को जीआई टैग मिलता है ना वो 10 साल तक वैलिड होता है। उसके बाद में जिसका भी वो ओनरशिप होता है ना उस प्रोडक्ट को लेके, उसको जाके इसको फिर से रिन्यू करवाना पड़ता है। और जब आप रिन्यू कराते हो तो आपको थोड़ी सी फीस भी देनी पड़ती है। ठीक है, चलो according to the report, report के हिसाब से कौन सी रेटिंग एज, मतलब कौन सी रेटिंग एजेंसी की रिपोर्ट के हिसाब से इंडिया बनेगा दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी 2030 तक? और यहाँ पे जो रिपोर्ट्स है उनके क्या नाम है? मूडीज, एस एंड पी, फिच या ICRA। Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? So the right answer is S and P. Option number B is the correct answer. ठीक है, एस एंड पी एक ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है इसने 2026 से 27 तक जो अपनी कंट्री की जीडीपी ग्रोथ है उसको 7% तक यहाँ पे प्रिडिक्ट किया है। और ये करंटली यानी कि 2023 टू 2024 का फाइनेंशियल ईयर में 6.4% है अपनी जीडीपी ग्रोथ जो करंट फाइनेंशियल ईयर है उसमें। करंटली इंडिया दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है अमेरिका, चाइना, जर्मनी और जापान के बाद। एस एंड पी का फुल नेम है स्टैंडर्ड्स एंड पुअर्स। क्लियर? चलो आगे देख लेते हैं। रिसेंटली यूनेस्को ने इंक्लूड किया है गरबा डांस को, जो कि कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में। यूनेस्को ने कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में कौन से स्टेट के गरबा डांस को यहाँ पे, अम, इंक्लूड किया है? ओडिशा, केरला, महाराष्ट्र या Gujarat? Obviously garba is very popular. Option number A, B, C या डी। आपको भी इसका आंसर पता होगा, दैट इज डी यानी कि गुजरात। ठीक है, अपने अभी नवरात्रि में गरबा नाइट्स होती है ना, बेसिकली गरबा में क्या होता है कि शक्ति यानी कि पार्वती माता, ठीक है, उनका पांडाल होता है और सब लोग एक तरीके से वो एक, अ, रिलीजियस थिंग कह सकते हो आप गरबा को। ठीक है, गरबा एक फेमस फोक डांस है गुजरात का। यूनेस्को ने इसको कल्चरल हेरिटेज, अ, लिस्ट के सूची में इंक्लूड किया है। गरबा जो है वो डिस्क्राइब किया गया है बाय यूनेस्को किस तरीके से, ritualistic and devotional dance of Shakti. Shakti यानी कि पार्वती माता, गौरी माता, शिव जी की जो वाइफ है। ठीक है, Garba fifteenth cultural heritage of India है। ठीक है, ये जो गेम है यानी कि आप इसको जो डांस फॉर्म है इसको, इसमें लोग ऐसे, अ, अ, डांडिया स्टिक से यहाँ पे खेल रहे होते हैं, डांस कर रहे होते हैं, जिसको बेसिक, बेसिकली माना जाता है कि एक फाइटिंग है, जैसे कि गॉडेस दुर्गा और जो एक डेमन किंग राक्षसों का राजा था महिषासुर, इनके बीच में एक तरीके से इस गेम को माना जाता है कि ये लोग लड़ रहे हैं। क्लियर? चलो आगे देख लेते हैं। रिसेंटली कौन सी डिस्ट्रिक्ट की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने अप्रूव किया है चंदेर नगर? चंदेर नगर एक नया नाम है। कौन सी पहले ये वो रह चुकी है डिस्ट्रिक्ट जिसका नाम अब चंदेर नगर यानी कि चंद्रनगर सॉरी इसको कर दिया गया है। फिरोजाबाद, अलीगढ़, सहारनपुर या Bijnor. Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? So the right answer is option number A, that is Firozabad. Firozabad को अब म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा अप्रूवल लेकर के चंद्रनगर कर दिया गया है। ठीक है, स्पेलिंग इज चंद्रनगर। ओके, ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं।
फिरोजाबाद एक डिस्ट्रिक्ट है जो कि उत्तर प्रदेश में है। ये बॉर्डर्ड है, यानी कि घिरी हुई है किनके बॉर्डर से? इटावा, इटा और मैनपुरी डिस्ट्रिक्ट से। रिसेंटली प्रपोजल भेजा गया कि फिरोजाबाद के नाम को अब चेंज करके चंद्रनगर किया जाएगा और ये अप्रूव हो गया है। ये जो अप्रूवल है ये म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दिया गया है। पंद्रह one five six six A D में एक किंगडम था राजा चंद्रसेन का फिरोजाबाद में, तो उसी के नाम पे ये चंद्रनगर इसको किया गया है। ये जो प्लेस है ये अब से, आज के बाद से चंद्रनगर कहलाई जाएगी। क्लियर? चलो, किसने इनॉग्रेट किया Sahitya Akademi book fair recently? Amit Shah, Draupadi Murmu, Arjun Ram Meghwal या फिर Piyush Goyal? Option number A, B, C या D. Which one is the correct answer? So the right answer is option number C, that is Arjun Ram Meghwal. Clear? चलो, साहित्य अकेडमी फेयर ऑर्गेनाइज किया गया न्यू दिल्ली में कब? December 2023 में। ये जो फेयर है ये किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया? Union culture and law minister Arjun Ram Meghwal के द्वारा। Sahitya Akademi book fair ninth December तक चला, ठीक है। बहुत से कल्चरल प्रोग्राम्स और प्रोमिनेंट राइटर्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया। और आपको बता दूं ये जो बुक फेयर है साहित्य अकेडमी फेयर, ये इसका दूसरा संस्करण यानी कि सेकंड एडिशन था जो इस बार हुआ। क्लियर? चलो, ये तो हमारे सारे current affairs हो गए। अब अपना होमवर्क भी देख लो। वर्ल्ड सॉइल डे हर साल कब मनाया जाता है? 4, 6, 3, 5 December. बताओ कौन सी कंट्री, मतलब कंट्री का कौन सी सिटी बन जाएगा पहला begging free city? Varanasi, Warangal, Rishikesh, Jodhpur. आपका होमवर्क है, फटाफट से इसका आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दो। Now video informative लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब सब कर देना। Now this is me Navya signing off. मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye, take care.